haryana में विधानसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है। पिछली बार की तरह इस बार भी congress haryana में बिना CM चेहरे और बिना संगठन के चुनावी रण में उतरेगी। haryana congress ने बिना संगठन के ही चुनावी तैयारियां भी शुरू कर दी। अब साफ हो गया है कि congress जिला अध्यक्षों और ब्लॉक अध्यक्षों की कोई सूची नहीं आएगी। congress हाईकमान ने भी इस पर मोहर लगा दी है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News। तो वहीं 10 साल से सत्ता से बेदखल congress को बीजेपी की एंटी इनकम्बेंसी से आस है। खासकर लोकसभा चुनावों में 5 सीटें जीतने के बाद से congress जमीनी स्तर पर भी पूरी ताकत झोंके हुए है। haryana congress में CM चेहरे को लेकर विवाद है। पिछले 10 साल से congress haryana में सत्ता से बेदखल है और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा विधायक दल के नेता हैं। एक खेमा हुड्डा को मुस्तकबिल CM के तौर पर देख रहा है, जबकि दूसरा खेमा कुमारी शैलजा के लिए जोर लगा रहा है। दोनों ही खेमे समय-समय पर सार्वजनिक मंचों के साथ पार्टी हाईकमान के सामने CM पद के लिए दावेदारी पेश कर चुके हैं, लेकिन हाईकमान दोनों ही चेहरों में किसी को भी CM फेस घोषित नहीं कर रहा। पिछले दिनों दिल्ली में हुई राष्ट्रीय स्तर की बैठक में भी राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी इस पर स्थिति साफ कर चुके हैं। बैठक में congress प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदयभान और कुमारी शैलजा मौजूद रहे थे। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने साफ कर दिया है कि CM का फैसला चुनाव के बाद विधायक और पार्टी हाईकमान पर निर्भर करेगा। इसी तरह हाईकमान ने संगठन की सूची जारी करने से इनकार कर सीधे चुनाव में उतरने के लिए बोल दिया है। इस बारे में haryana प्रभारी दीपक बावरिया का कहना है कि CM का फैसला हाईकमान और विधायक करते हैं। congress की परंपरा रही है कि वो अक्सर पीएम का चेहरा चुनाव से पहले घोषित नहीं करती है। हिमाचल प्रदेश समेत दूसरे राज्य इसकी मिसाल है। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।